ब्रह्मपुराण का कथन है कि कलियुग में भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी में अट्ठाईसवें युग में देवकी के पुत्र श्रीकृष्ण उत्पन्न हुए थे। यदि दिन या रात में कलामात्र भी रोहिणी न हो तो विशेषकर चंद्रमा से मिली हुई रात्रि में इस व्रत को करें। भविष्य पुराण का वचन है, श्रावण मास के शुक्ल पक्ष में कृष्ण जन्माष्टमी व्रत को जो मनुष्य नहीं करता वह क्रूर राक्षस होता है। केवल अष्टमी तिथि में ही उपवास करना कहा गया है। भगवान कृष्ण का जन्म अष्टमी तिथि को रोहिणी नक्षत्र में हुआ था, इसलिए इस तिथि का सनातन धर्म में विशेष महत्व है। इस दिन लोग व्रत, पूजन और उत्सव मनाते हैं। कहीं भगवान की पालकी सजाई जाती है तो कहीं झांकी निकाली जाती है। कृष्ण जन्माष्टमी के दिन भक्त उपवास रखते हैं और कृष्ण जन्म के उपलक्ष्य में तरह तरह के व्यंजन बनाए जाते हैं। मध्य रात्रि में जन्म के बाद भगवान को नई पोशाक पहनाई जाती है और छप्पन भोग का प्रसाद लगाया जाता है। तो आपको वीडियो कैसा लगा, पसंद आया हो या कुछ पूछना हो तो कमेंट में अपनी राय जरूर बताएं और सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। तो फिर मिलेंगे ऐसे ही मजेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।